Good morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 2.3 का क्वेश्चन नंबर 4, जिसमें क्या बोला है बच्चों, इसमें बोला है on dividing x cube minus three x square plus x plus two by a polynomial g x. क्या बोला है, इस पॉलिनोमियल को एक दूसरा पॉलिनोमियल है जी एक्स, उससे डिवाइड करना है and the quotient and remainders were, और डिवाइड करने पर जो रिमाइंडर और कोशिएंट हमें मिली हैं वो है, कोशिएंट है x minus two and remainder मिली है two x plus four respectively. So find g x. Respectively का मतलब है बच्चों कि जो हमें जैसे दिया उसको वैसे ही यूज करना है। फर्स्ट केस में कोशिएंट बोला है तो पहली वाली जो वैल्यू है वो कोशिएंट है, दूसरे में रिमाइंडर बोला है तो दूसरी वाली जो वैल्यू दी है वो रिमाइंडर है। और फिर बोला है कि जिससे इसको डिवाइड किया है, जिस पॉलिनोमियल से जी एक्स को, वो फाइंड आउट करो। सो ये तो एक वेरिफिकेशन वाला क्वेश्चन है बच्चों, जैसे हम पहले करते आ, आते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन को करते हैं। जैसे अब हमारे पास क्या क्या है, देखो हमारे पास कोइंशिएंट दिया है, कोइंशिएंट है हमारे पास, लिख सकते हैं हम। पहले पॉलिनोमियल लिख लो, पॉलिनोमियल जिसको जो है हम डिविडेंड भी बोलते हैं। पॉलिनोमियल दिया है हमारे पास x cube minus three x square plus x plus two, और क्या दिया बच्चों, कोइंशिएंट। कोइंशिएंट को हम कोइंशिएंट, कोइंशिएंट लिख सकते हैं Q U O T I E N T, और साथ में इसको क्यू एक्स भी लिख सकते हैं, कोइंशिएंट क्यू एक्स। और ये दिया है एक्स माइनस टू। और वैसे ही बच्चों हमारे पास और क्या दिया है, रिमाइंडर। रिमाइंडर आप लिख सकते हो, रिमाइंडर को हम लिख सकते हैं आर एक्स, और आर एक्स हमारे पास है minus two x plus four. तो अब हम इसमें फॉर्मूला किस तरह से लगाएंगे, देखो वी नो दैट, हम लिखेंगे we know that P x polynomial, मतलब इसको हम डिविडेंड भी बोलते हैं, डिविडेंड लिख सकते हो आप, जैसे हम छोटी क्लासेस में करते आ रहे हैं। डिविडेंड इक्वल्स टू क्या होगा, P x equals to g x multiply by Q x और प्लस होगा उसमें रिमाइंडर। और वैसे ही डिविडेंड इक्वल्स टू क्या करते थे हम, कोइंशिएंट, नो डिवाइजर लिखते हैं पहले, जी एक्स डिवाइजर होता है, ओके, डिवाइजर मल्टीप्लाई, फिर लिखो कोइंशिएंट कोएंशिएंट डिवाइजर इंटू कोएंशिएंट और प्लस करते थे बच्चों हम रिमाइंडर। तो वही वाली चीज ये पॉलिनोमियल में है और इसमें डिविडेंड को हम पॉलिनोमियल पी एक्स बोल देते हैं और डिवाइजर को जी एक्स बोल देते हैं, कोएंशिएंट को क्यू एक्स और रिमाइंडर को आर एक्स। तो देखो अब हमारे पास क्या क्या दिया है, पी एक्स पॉलिनोमियल हमारे पास दिया है, उसको हम यहाँ लिख लेंगे x cube minus three x square plus x plus two equals to. अब देखो जी एक्स हमें फाइंड आउट करने को बोला है तो डिवाइजर हमारे पास नहीं है, मतलब जी एक्स नहीं है तो उसको हम वैसे ही लिख लेंगे। और इनटू कोएंशिएंट बच्चों हमारे पास दी है क्या है, एक्स माइनस टू और प्लस रिमाइंडर हमारे पास दिया है minus two x plus four. Okay, तो हम क्या करेंगे बच्चों, देखो ये तो मल्टीप्लाई हो रही है चीजें, ये तो इसके साथ जो वैल्यू है ये तो इसको डिवाइड करेगी इस पॉलिनोमियल को, लेकिन जो प्लस माइनस से सेपरेट है वैल्यू पहले हम इसको अरेंज कर लेंगे लाइक टर्म को। तो ये प्लस है, अब देखो क्या करेंगे हम इस वैल्यू को लेफ्ट साइड में अरेंज कर लेंगे। यहाँ प्लस का साइन है और जब ये लेफ्ट साइड में आएगा तो माइनस हो जाएगा, ब्रैकेट वाली वैल्यू वैसे ही रहेगी minus two x plus four और यहाँ पे वही रहेगा g x and x minus two जो हमारे पास है, इनटू का साइन लगा लो बेशक। Okay, now x cube minus three x square plus x plus two. अब हम माइनस से ब्रैकेट ओपन करेंगे बच्चों, minus multiply minus plus two x हो गया, plus minus minus four equals to g x and into x minus two. Okay, arrange करो, x cube minus three x square plus one x और टू एक्स हो जाएंगे थ्री एक्स और माइनस का फोर बड़ा है प्लस का टू छोटा है तो हमारे पास रह गया माइनस टू। और इधर जी एक्स के साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा है डिजिट वो यहाँ पे आकर हो जाएगा डिवाइड कर लेगा लेफ्ट साइड में और यहाँ रह गया जी एक्स। तो इसका मतलब है कि ये जो हमारे पास पॉलिनोमियल बना इसको हमें x minus two से डिवाइड करके आंसर निकालना है। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, जी एक्स निकालने के लिए g x equals to, therefore g x equals to क्या करेंगे, x cube minus three x square plus three x और माइनस टू को किससे डिवाइड करेंगे, डिवाइड करेंगे एक्स माइनस टू से। ओके ओके बच्चों, तो देखो अब हमें क्या चाहिए, X को एक्स क्यूब बनाना है, मतलब हमें चाहिए x square. Okay, so x square से यहाँ देख लो मल्टीप्लाई करके x cube minus two x square. Okay, like term लिखो बच्चों, एक्स क्यूब के नीचे एक्स क्यूब और minus two x square, sign change करो, जो टर्म कैंसिल होती है उसको कैंसिल करो। अब यहाँ पे माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर बड़ा है, प्लस का टू एक्स स्क्वायर छोटा है, तो हमारे पास एक एक्स स्क्वायर बच जाएगा और बचेगा माइनस का, ऊपर से प्लस का थ्री एक्स आ गया। ओके, अब x है हमारे पास, x को हमें एक्स स्क्वायर बनाना है, लेकिन वो भी बनाना है माइनस का, तो इसका मतलब हमें एक x चाहिए लेकिन उसमें साइन माइनस का चाहिए, तो हमें चाहिए माइनस का एक x, minus x plus minus minus x square minus into minus plus two x. Okay, like terms, sign change करेंगे। Okay, three x is greater minus two x is smaller, हमारे पास रह जाएगा प्लस का वन एक्स और टू कर लेंगे हम डाउन माइनस टू। तो देखो अब दोनों तरफ सेम टर्म्स हैं, मतलब वन से होगा ये, क्योंकि x माइनस टू वन जा x minus two. Sign change करेंगे। ओके बच्चों, हमारे पास रिमाइंडर आ गया जीरो, तो इसका मतलब कोएफिशिएंट कितना आया, जो आपके पास कोएफिशिएंट आया वो क्या होगा, जी एक्स। तो जी एक्स आ गया हमारे पास x square minus x plus one, और यही हमारा आंसर था बच्चों, यही हमें फाइंड आउट करना था। ओके, आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया बच्चों, समझ आ गया है तो क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank you so much.